अपनी सिक्स सेंस पे भी चलना है आपने। केतु लगन में सिक्स सेंस देता है, जैसे कि मैंने आपको बताया था ना, केतु में दिमाग नहीं होता है,
हम्म।
इंट्यूशन है।
इंट्यूशंस होती हैं। तो लगन के केतु वालों की इंट्यूशन बहुत ज्यादा जागृत होती है, किंतु वो अपना दिमाग दिमाग दिमाग, चालाकी, चतुराई, ये लोग बड़े मतलबी हो जाते हैं।
हम्म।
लगन के केतु वाले बड़े मतलबी हो जाते हैं।
हाँ।
अच्छा भाई, इससे बात क्यों करूं, इससे काम क्या है मेरा, फायदा क्या होगा मेरा, फायदे नुकसान में पड़ जाते हैं बहुत ज्यादा। मैंने क्या बोला, किस लिए आए थे वो इस जन्म में? अपने आप को बनाने के लिए। तो जल्दबाजी होगी, मैं ये भी कर लूं, वो भी कर लूं, वो भी कर लूं, ये भी कर लूं, मैं स्ट्रीम में घुस जाऊं, अब स्ट्रीम में घुस जाऊं, मैं फलान भी कर लूं, मैं ढिमकान भी कर लूं। आप बात को समझ रहे हैं? तो चालाकी चतुराई दिखाएंगे इधर से उधर, जैसे बचपन से ही आदत है, ये भी कर लूं, इधर भी फुदक लूं, उधर भी फुदक लूं, ऐसे ही पढ़ाई में भी करेंगे, है ना। फिर उसके बाद जब बड़े होंगे उसमें भी ऐसे ही करेंगे, थोड़ा सा मतलबी हो जाएंगे अपने करियर को बनाने में, अपने आप को बनाने में। मैं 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 आ जाएगा उनके अंदर।
ओके।
तो इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना है। अब लगन का केतु थोड़ा सा ध्यान रखना है, हमने शारीरिक कष्ट भी देता है, और मेरे मालिक टांगों का, कमर का और थोड़ा सा दानों का ध्यान रखना पड़ेगा।
पिंपल्स निकल जाते हैं इनके।
पिंपल्स निकल जाते हैं क्योंकि क-, मंगल जो है लगन में बैठ के केतु के साथ मिलके थोड़ा सा खून में खराबी दे देता है, तो पिंपल्स की शिकायत, कमर की टांगों की शिकायत और चीर फाड़ भी करवा देता है, मतलब कि चीरा लग के ऑपरेशन, टांके लगना, चोट लग के टांके लगना। तो इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखिए। और शादीशुदा जिंदगी कैसे रहती है लगन के केतु वालों की?
कैसे?
शादीशुदा जिंदगी में विशेष रूप से ध्यान रखें, क्योंकि केतु लगन में है तो राहु सप्तम में होगा, तो क्या होगा, लड़ाई झगड़े तलाक तक की नौबत आने की पूरे पूरे चांसेस हैं।
हम्म।
क्योंकि केतु मैंने शुरू में ही आपको क्या समझाया था वरुण जी, मेरे मालिक अगर आपको याद हो तो गर्मी ज्यादा दे देता है, लंगोट पे कंट्रोल नहीं रहता, करेक्टर खराब करता है अपना, बाहर जाके शादी के बाद भी बाहर थोड़ा सा ध्यान रखता है,
हाँ।
संबंध बन जाते हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर।
संबंध बन जाते हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल जो है संबंध बना देता है। तो पत्नी से क्या होगा, वाद विवाद होगा, पत्नी पे ध्यान नहीं दे पाएगा, लड़ाई झगड़े रहेंगे। और अपनी बुद्धि में घमंड जब होता है इंसान को, कहता है I am superior, I am number one. समझ रहे हैं आप मेरी बात? देखिए बचपन से ही बुद्धि पे घमंड है ना, वही बढ़ता जा रहा है, लंगोट पे कंट्रोल नहीं, एनर्जी ज्यादा बढ़ती जा रही है।
वही बढ़ता जा रहा है,
एक्सरसाइज, तभी मैं बोलता हूं लगन के केतु वाले को एक्सरसाइज करनी चाहिए। और क्या
एनर्जी बैलेंस हो जाती है।
हम्म।
मतलबीपन अपने लिए ही सोचना, बस अपने लिए ही सोचना, बस अपने लिए ही सोचना, हर किसी में मतलब ढूंढना, हर किसी से मतलब रखना।
राइट।
तो पत्नी तो पत्नी है भाई, उससे थोड़ी ना बुद्धि लगाएंगे आप, उससे थोड़ी ना चलाकी दिखाएंगे, उससे थोड़ी ना धोखा करेंगे।
वही पिछले जन्म का पेंडिंग कर्मा जो है उनका बचा हुआ है, वही वो इस जन्म में कर लेते हैं। तो जो उनको मिला हुआ है कि इस जन्म में अपने ऊपर जब पिछले जन्म में बहुत ध्यान ध्यान दिया तो इस जन्म में उतना ध्यान ना दिया जाए, अपनी बाकी चीजों पे भी ध्यान दे।
थोड़ा सा मतलब देखिए, अपनी फैमिली, अपने माँ बाप, अपने, अ, अपनी वाइफ, अपने बच्चों की तरफ ध्यान देना। अब इनको वैसे ही पुत्र संतान मुश्किल से होती है, अगर ये लंगोट पे कंट्रोल ना रखें पुत्र संतान मुश्किल से होगी। और ऊपर से ये अपनी जीवन में खोए रहते हैं, अपनी बुद्धि में खोए रहते हैं, अलग अलग काम करने की कोशिश करते हैं, तो संतान को भी टाइम नहीं दे पाते हैं, संतान को भी समय नहीं देते हैं ये। तो फिर बाद में संतान इन्हें परेशान करती है, संतान बिगड़ जाती है। तो इन्हें बचपन से ही अपने संतान का भी ध्यान रखना चाहिए, वाइफ का भी ध्यान रखना चाहिए, अपनी बुद्धि को ही नहीं लेके चलना चाहिए, अपनी सिक्स सेंस को जागृत करना चाहिए, जो ये होने ही नहीं देते हैं, अपनी मन की सुनते ही नहीं है, दिमाग की सुनते हैं सिर्फ। तो ये है लगन का केतु।
और संजीव जी, अगर ये लगन का केतु पॉजिटिव हो जाए तो इंसान को ब्रांडेड बना देता है।
<coughs>
इंसान को इसके पीछे पीछे बहुत दुनिया इसको फॉलो करती है, बहुत दुनिया।
बस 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 बस,
अगर ये एनर्जी जो है चैनलाइज हो जाए तो जिंदगी में बहुत लोग इनको फॉलो करते हैं। ये आगे आगे आपने वो इनके पीछे वो जो देखी ना चूहे की कहानी, जो चूहे सारे पीछे पीछे एक बीन बजाने वाले बांसुरी जाते जाते, तो ये वो लगन के केतु वाले वही होते हैं।
इनके पीछे दुनिया चलती है, दुनिया। बांसुरी बजाते हुए जा रहा था एक इंसान।
ओके।
ये माइनस और प्लस पॉइंट है ना, एनर्जी बहुत ज्यादा है एक इंसान में, तो एनर्जी को बैलेंस कर लेगा तो हर इंसान को अट्रैक्ट कर लेगा।
हाँ हाँ हाँ, तो चैनलाइज होनी चाहिए एनर्जी उनकी,
क्योंकि इनका मैंने बताया ना, दोस्ती यारी ग्रुप बड़ा बड़ा होता है, ये सबको जितने भी काम वाले लोग होते हैं उन्हें अट्रैक्ट कर लेते हैं।
अट्रैक्शन पावर ज्यादा होती है। हम्म।
मैंने बोला बेकार लोगों को छोड़ते चले जाते हैं, दिमाग बड़ा तेज होता है इनका, ये इससे, इससे क्या फायदा है, छोड़ दो, नहीं मजा आ रहा, इसको ले लो, इसको ले लो, ये बेकार है, इसको छोड़ दो, इसको ले लो, इससे फायदा है, इससे फायदा। तो ये एक ग्रुप बड़ा जबरदस्त बना लेते हैं और उनका सरदार बन जाते हैं।
और वैसे भी जो है ना, लगन में अगर केतु होगा ना तो आपका सूर्य कहीं पर भी बैठा होगा तो उसको वो उच्च कर देगा। अगर लगन में केतु होगा, आपका चंद्रमा कहीं पर भी बैठा होगा, उसको नीच कर देगा।
और बृहस्पति भी अच्छा कर देगा लगन का केतु।
हाँ, बृहस्पति अच्छा कर देगा, मतलब बाप दादाओं का साथ भी मिलेगा, साथ में पिता का साथ भी मिलेगा, और पिता की तो संजीव जी किस्मत ही चमका देता है।
पैसों की कमी नहीं होती इनके पास, क्योंकि इनके पैदा होते ही दादा और इनके पिता की तरक्की होनी शुरू हो जाती है।
हम्म।
हम्म।
तो पैसा तो पिता और दादा ही दे जाएंगे संपत्ति, फिर भी लालसा इनमें रहती है क्योंकि पिछले जन्म से बेचारे परेशान होके आए होते हैं।
हाँ।
इनके ये छुपी हुई जिज्ञासा केतु दे देता है ना इन्हें, पिछले इन्हें याद तो होता नहीं है कि भाई पिछले जन्म में मैं करते हुए मर गया था, इसलिए इस जन्म में वो केतु अंदर ही अंदर, एक केतु आत्मा है, केतु छिपा हुआ है, केतु रहस्यमयी है, केतु चिपका हुआ है आपके साथ, वो पीछे से चिपकी हुई चीज भेज दी आपके साथ उसने, तो आपको पता तो है नहीं, आप लगे हुए हैं लगे हुए हैं, लेकिन आपने इन बातों का ध्यान रखना है।
हाँ।
अगर ये बातें आपने ध्यान रखी तो आप जिंदगी में तर जाएंगे, और नहीं रखी तो जय श्री राधे कान्हा जी। अगर केतु लगन वाले को अपने जीवन में कुछ करना है तो एक सोने की चाबी होती है, वो अपने गले में जरूर पहने, छोटी सी
हाँ। जी। सोने की चाबी।
सोने की चाबी तीन ग्राम की कम से कम बनवा के अपने गले में ज़रूर पहने।
सोने की चाबी। कभी कभी अपनी छत पे झंडा फहरा दे, झंडा लगा दे, कभी कभी जाके मंदिर में झंडा लगा दे,
हम्म।
हम्म।
लोहे की गोली पे पेंट करके रख ले अपनी जेब में, बड़ा बढ़िया
लोहे की बैरिंग की गोली होती है, बैरिंग होता है ना जैसे ट्रकों के अंदर बैरिंग होते हैं, उसमें लोहे की गोल गोल गोली मिलती है, उसमें पेंट कर ले, रेड कलर का पेंट और नेल पॉलिश वाला पेंट, उसको अपने पास रखेगा तो उसका मंगल भी एक्टिव रहेगा और यहाँ पर जो है ना ये बहुत उसको अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
गोल गोल सी गोलियां में।
तो ये तो बड़ी छोटी छोटी सी चीजें हैं, वैसे तो हम कोर्सेज भी करवा ही रहे हैं, तो उसमें जो है ना मतलब और ऐसी ऐसी चीजें बताते हैं उपायों को बनाना।
जी।
अब ये लोहे की गोली में पेंट करने का क्या उपाय बनेगा? लोहा जो है ना वो क्या है, शनि का है। अब आप कहेंगे कि फर्स्ट हाउस में केतु है तो ये लोहा कहाँ से आ गया? ठीक है, क्योंकि यहाँ पर शनि नीच हो जाता है,
हाँ जी। अच्छा, तो इससे
फर्स्ट हाउस में शनि नीच हो जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर जो फर्स्ट हाउस है उसका उसमें घर किसका है, वो मंगल का है। मंगल है लाल रंग, और लोहे की गोली पर जब हम लाल रंग का पेंट कर लेते हैं और गोल गोल गोली जो होती है वो बुध की होती है, तो यहाँ पर जो है ना उसमें जब हमने पेंट किया तो उसको अपनी जेब में रख लिया तो आपका नीच का जो शनि यहाँ पर नीच का फल देता है वो आपका पॉजिटिव हो जाता है।
और जो शनि के एजेंट कौन है? राहु केतु।
राहु केतु।
हम्म, ओके।
तो आप आप अगर शनि को कंट्रोल कर लेंगे तो राहु केतु कंट्रोल हो जाएंगे।
तो ऐसे ऐसे हम उपाय बनाना भी सिखाते हैं।
हाँ।
सही बात है,
और मेरे मालिक जो प्रभु भला करे, सबको तरक्की दे, अगर आपने राहु केतु को कंट्रोल करना है तो शनि को जैसे ही आप कंट्रोल करेंगे आपके राहु केतु कंट्रोल हो जाएंगे। तो ये उपाय है।
सही बात
तो अगर आप भी सीखना चाहते हैं मेरे प्यारे भाई बहन और प्रिय प्रिय बुजुर्ग, तो आइए हम क्लासेस भी देते हैं, क्लासेस ज्वाइन कीजिए।
हम्म।
और देखिए जिन जिन का लगन में केतु होगा, जो हमने एक विस्तार रूप से तो नहीं बता पाएंगे क्योंकि समय बहुत लग जाएगा यहाँ पे, और विस्तार रूप से जानना चाहते हैं तो क्लासेस ज्वाइन कीजिए और सीखिए, अभी बहुत कुछ है।
हम्म।
और बाकी इतना भी जिन्होंने सुना उनका दिल जरूर हिलेगा आज, ये मेरी
हम्म।
प्लीज़ कमेंट करें।
गारंटी है।
एंड मैं ये भी बोलना चाहता हूँ, हम पूरे बारह हाउसेस डिस्कस कर रहे हैं। बहुत सारे लोगों के पास कुंडली नहीं होती है, उनको पता नहीं होता, तो आप सिम्टम्स, वो इतने ब्रीफली सिम्टम्स बता रहे हैं कि आप सिम्टम्स सुन के ही समझ सकते हैं कि मेरा केतु कहाँ है।
और देखिए ये कहते हैं कि इसका मैं आपको बता देती हूँ कि कहते हैं सोने की चाबी का उपाय अभी गुरुजी ने किसी सेलिब्रिटी को करवाया था, वो
बिल्कुल।
अच्छा, ओके।
अभी थोड़ा सा स्ट्रगल मोड पे थे, आ, क्या स्ट्रगल मोड पे थे, जैसी ही उन्होंने सोने की चाबी की उनको लगातार तीन फिल्में मिली, लगातार तीन फिल्में मिली।
हाँ। हम्म।
ठीक है, तो ये सोने की चाबी का उपाय जो है ये इतना कारगर होता है और इंसान का मैंने बताया ना ब्रांड बना देता है, तो वो बहुत उसमें बड़ा जबरदस्त, जो लोग स्ट्रगल कर रहे हैं और जो कहते हैं कि हमें कुछ आगे जीवन में करना है, तो वो ये आपको बहुत अच्छा, क्योंकि केतु जो है किसका चेला है?
अरे वाह। हाँ।
बृहस्पति का, और बृहस्पति किसका कारक होता है? सोने का।
ओह,
तो किससे कंट्रोल होगा? बृहस्पति सोने से। केतु किससे कंट्रोल होगा?
कैसे कितनी जल्दी जल्दी आप रेमेडी सोच लेते हो।
सोने से। ये हाँ, तो ये रेमेडीज ना बनानी पड़ती हैं, ऐसी नहीं कि रटी रटाई रेमेडीज।
बिल्कुल।
आपने सोने की चाबी का तो आपने कभी कहीं सुना भी नहीं होगा ये उपाय। तो ये अगर आप खुद करने, जैसे रेमेडीज कैसे क्रिएट करनी है, तो वो सारी चीजें भी हम बताते हैं।
और देखिए लगन का जो केतु होता है ना, पैसे के मामले में बड़ा राजदार होता है। लगन का केतु वाला पैसा गुप्त रूप से जोड़ता है।
हम्म।
ओके,
हाँ जी, और गुप्त रूप से खर्चता है, और ये बात किसी को पता नहीं होती, ये लगन के केतु वाला बताएगा।
हम्म।
चुपचाप पैसे जोड़ता है लगन का केतु वाला,
एक बार ऐसे ही संजीव जी, एक लेडी आ गई थी हमारे पास, संजीव जी ने कहा कि आपके हस्बैंड जो है ना वो गुप्त रूप से पैसा खर्चते हैं, तो वो चेक कर, वो जोड़ते हैं, वो कहते हैं हस्बैंड के पास मेरे कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, और थोड़े टाइम के बाद पता लाखों रुपए जोड़ रखे हैं उन्होंने, एफडी बना रखी है।
जोड़ते हैं, जोड़ते भी हैं। हम्म, हम्म। गुप्त रूप से पैसा जोड़ते हैं जरूर।
मूविंग ऑन, बहुत सारे और लगे, बहुत सारे और हाउसेस वाले हैं जो वेट कर रहे हैं। मैं खुद अपने हाउस का वेट कर रहा हूँ कि कब आएगा।
हम्म,
तो हम पूछते हैं आ, जिनका केतु उनके फोर्थ हाउस में हो।
फोर्थ हाउस, अब देखो फोर्थ हाउस है किस चीज का? फोर्थ हाउस आपकी माता का है, आपके एसेट्स का है, बड़ी गाड़ी कैसे आएगी, बड़ा घर कैसे आएगा, बड़ा बंगला कब लोगे, तो ये सारी चीजें जो मूवेबल प्रॉपर्टीज होती हैं सारी जो हैं ये आपके फोर्थ हाउस से देखते हैं। ठीक है, फोर्थ हाउस, फोर्थ हाउस में चंद्रमा जो है ना, आपको पता ही है कि यहाँ पर चंद्रमा का घर होता है फोर्थ हाउस। अब यहाँ पर केतु जो है आकर थोड़ा सा, चंद्रमा क्या है, आपका मन है, चंद्रमा आपकी माता है, चंद्रमा आपका जो है ये मूवेबल आपकी प्रॉपर्टीज है। तो अब ऐसे इंसान का पिछले जन्म का पेंडिंग कर्मा क्या होता है कि माता के साथ में या ऐसा इंसान लड़ झगड़ के आया होता है, या वो क्या कहते हैं कि माता उसको वो प्रॉपर्टी लेनी थी और प्रॉपर्टी में उसको हिस्सा नहीं मिला, तो वो उस, उसकी वो टीस उसकी जो है ना अंदर रह गई, और वो इस, ये उसको जन्म मिला तो भाई मुझे प्रॉपर्टी नहीं मिली, तो इसलिए वो थोड़ा प्रॉपर्टी को लेकर ना बड़ा कॉन्शियस हो जाता है। अपने घर में भी होगा ना, जैसे जैसे वो बड़ा हो रहा होगा क्योंकि इनके पास पैसा बहुत आता है।
हाँ।
इनकी माता जो होती है वो बड़ी चीते के समान होती है, बड़ी इनको बड़ी ज़्यादा इनको वो करने वाली होती है कि मतलब इनकी मदर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है। तो ऐसे इंसान के साथ में ना हमेशा ही होता है कि ऐसे लोगों को हमेशा लगता है मेरी मम्मी ने मेरे लिए कुछ किया ही नहीं, मम्मी ने मेरे लिए कुछ किया ही नहीं, फादर ने कुछ किया ही नहीं, इनको थोड़ी शिकायत होती है। क्योंकि केतु है ना, अब आपका जो चौथा घर क्या है, दूध है, चौथा घर चंद्रमा का है। अब चंद्रमा के पानी में आपने दूध दो नींबू के बूंदे डाल दी तो वो क्या हो गया, खट्टा हो गया। तो केतु नींबू भी है ना, तो आपका मन हमेशा खट्टा रहेगा। ठीक है, आप कहोगे मम्मी कुछ दिया ही नहीं आपने, ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ,
ओह!
देखिए सिंपल सिंपल सी जो बात है, इस चीज को ये समझना पड़ेगा चौथा भाव है किस चीज का।
मुझे प्रॉपर्टी नहीं मिल रही। हम्म। हम्म।
चौथा भाव हम कहते हैं हमारी माता का है।
हम्म।
चौथा अब पिछले जन्म में हम क्या करके आए हैं ऐसा कि हमें चौथे भाव में केतु आया।
हम्म।
पहली बात कि हमने माता का दिल बड़ा दुखाया, माता से खूब लड़ाई झगड़े किए हैं, हमारी माता का मृत्यु का कारण हम बने,
हम्म।
अगर एक इस बात को कहा जाए। और कहीं ना कहीं माता का बहुत दिल दुखा के है चौथे केतु वाला, ये बात उसको समझनी पड़ेगी और अच्छी तरह से समझनी पड़ेगी।
हम्म।
तो और और क्या क्या चीजें होती हैं इसमें, हमारा मकान, हमारी प्रॉपर्टी, हमारे नौकर चाकर, गाड़ी।
ओके।
तो पिछले जन्म में हो सकता है आप मकान बनवा रहे हो, वो पूरा ही ना हुआ हो, आप मर गए हो।
हम्म। उसी टाइम पे आपकी मृत्यु हो गई होगी,
आप अपने परिवार के लिए एसेट्स बना रहे हो, बिजनेस स्टैंड अप कर रहे हो, पैसा कमा रहे हो, उस समय आपकी मृत्यु हो गई हो।
हम्म हम्म। हम्म।
तो कुछ ना कुछ अपने सुख भाव और माता से रिलेटेड आप कुछ ना कुछ अधूरा छोड़ के आए हैं।
अधूरा छोड़ के आए हैं।
तो आप इस जन्म में क्या करेंगे, फिर दोबारा आएंगे तो क्या होगा, इस जन्म में आपको माता मिल जाएगी तेज तरार, फिर से अगेन चीते के समान।
<laughs>
चौथे केतु वाले की माता जो होती है ना, वो चीते के समान होती है,
हर काम में करने में फास्ट होती है।
फास्ट होती है।
एक्टिव ज्यादा है।
हाँ।
और क्या हो जाता है, चौथे घर के जो केतु वाले की माता को ना सरदर्दियां बड़ी हो जाती हैं, परेशानियां बड़ी हो जाती हैं।
हम्म।
तो बचपन में क्या होता है, चौथे घर के केतु वाले को अपनी माता का सुख नहीं मिल पाता,
ओके।
या तो उसके पिता शराबी या काम में बिजी या बीमारी में माता कहीं ना कहीं फंस जाती है, या परिवार को कमाने में लग जाती है।
हम्म। हम्म।
चौथे केतु वाले की माता, बचपन की बात कर रहा हूं मैं आपसे, अब वो कमाने में लग गई तो वो ध्यान कब देगी।
हम्म।
तो उसको लगता है कि यार ये तो बड़ी गलत बात है, मेरी माँ ने मुझे प्यार नहीं किया
मम्मी मम्मी मुझे ध्यान नहीं दे रही।
प्यार नहीं मिला।
जीवन बचपन में चोट पहुंचेगी।
हम्म। लेकिन वो लग्जरी तो पूरी दे रही थी ना, है ना?
हाँ, पैसा लग्जरी पूरा मिलेगा।
पर उस टाइम पे बच्चे को तो वो प्यार चाहिए होता है ना, लग्जरी से
बच्चे को हाँ।
हाँ, उस समय माता का समय नहीं मिल पाएगा, पैसा जरूर माता दे देगी।
इतना।
हाँ।
मैंने क्या बताया, या तो वो कमाने में लगी होगी, घर को बनाने में लगी होगी, या पिता के साथ बिजी होगी, कोई ना कोई कारण बन जाएगा उस समय में।
हम्म।
तो बचपन में क्या होगा, ऐसे इंसान की पढ़ाई खराब हो जाएगी, थोड़ा सा उसे अकेलापन महसूस होगा, वो मित्रों में ढूंढेगा, मित्र भी उसे अच्छे नहीं मिलेंगे, तो थोड़ा सा ये परेशानी का सबब हो जाएगा। नहीं साक्षी जी,
बिल्कुल सही बात है।
हम्म।
मिलेगा सब कुछ, तब भी उसे लगेगा मुझे मिला कुछ है ही नहीं।
हम्म। हम्म।
लोग उसे आके बताएंगे, अरे भाई तेरे बेडरूम में ये भी है, तेरे बेडरूम में इतना बड़ा टीवी है, तेरे पास इतना बड़ा पलंग है, तेरे पास इतना बड़ा फोन है, तेरे पास फलान है। उन्हें पता ही नहीं होता उन्हें जीवन में मिला क्या है चौथे केतु वालों को।
सही बात है।
एक बड़ी अचंभे वाली बात मैं आपको बता रहा हूं। चौथे केतु Satisfaction,
रियलाइज नहीं कर पाते।
क्योंकि केतु जो है ना जहां पर बैठेगा ना उस थर्स्ट वहां की प्यास को बढ़ा देगा।
केतु थर्स्ट है।
तो मतलब जो भी होगा उनको वो लगेगा कि ये तो ठीक है, मेरे को और चाहिए।
वो लगेगा हाँ हाँ हाँ।
अब पिछले जन्म में माता की मृत्यु हो गई, आपके मतलब आपके कारण नहीं, माफी चाहूंगा, मतलब मेरा ये बोलने का तरीका है, जैसे केतु चौथे वाले के कारण माता की मृत्यु होगी, इस जन्म में वो चाहेगा कि, कि, अ, मेरी माता मेरे पास रहे,
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ,
माता को खींचने की कोशिश करेगा बचपन से ही,
एक वो ट्रॉमा हो जाएगा,
उसे पता नहीं है उसको क्यों आई ये सारी चीजें।
सबकॉन्शियस माइंड में वो ट्रॉमा रहेगा।
हाँ, मैंने कहा ना केतु क्या है, चिपका हुआ है। केतु आत्मा, पिछले जन्म की आत्मा चिपक, चिपका दी है उसने आपके साथ।
हम्म। हम्म।
तो वो बचपन से मम्मी, मम्मी का साथ चाहिए, मम्मा सब कुछ दे रही है, माँ बेचारी मेहनत कर रही है, माँ अच्छा पलंग अच्छी गाड़ी सब कुछ दे रही है, मकान मिला हुआ है, सब बढ़िया है।
हाँ।
इनको जाके आने वाले टाइम में लोग एहसास करवाते हैं कि भाई तुम्हें हमसे ज्यादा मिला हुआ है। इन्हें ये पता ही नहीं होता इन्हें ज्यादा मिलता है,
हम्म।
हम्म।
मिलता सब कुछ है, लेकिन माँ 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 करते रहते हैं।
हम्म। तो ऐसे लोगों को ना कभी भी पैसों का घमंड नहीं करना चाहिए कि जितना इनको पैसों का घमंड करेंगे तो जो केतु है ना वो फिर बाजी को उलट भी सकता है।
हम्म।
अगर ये लोगों को परेशान करना शुरू कर दें, पैसों को घमंड करना शुरू कर दें, तो ये जो है केतु इनको उलटवार जो है वो कर देता है।
ठीक है।
तो इनको माता के साथ तो बनाना चाहिए, ठीक है, माता की इज्जत करना चाहिए, और प्रॉपर्टी तो इनको मिल ही जाती है, तो इसलिए उसकी भूख नहीं रखनी चाहिए कि मिल जाए मिल जाए मिल जाए मिल जाए।
हाँ।
तो इनको लगता है हमें मिलेगी नहीं मिलेगी, क्या पता इस जन्म में भी हम ऐसे ही चले जाएंगे, तो वो इनके अंदर एक टीस सी रह जाती है। तो इसलिए
और इनके ना जीवन में बड़े सारे मित्र आएंगे
हाँ।
ठीक है।
और, और एक स्पेशल फ्रेंड भी आएगा यंग एज में।
हाँ हाँ।
हम्म।
अच्छा, ये केतु देव का आशीर्वाद होता है इनके ऊपर।
क्या?
इनको एक फ्रेंड भी स्पेशल मिलते हैं, लेकिन वो चिढ़ते हैं जो सेम सेक्स के होंगे।
ठीक है।
और इनको ना एक यंग एज में बड़ा स्पेशल फ्रेंड मिलता है जो अपोजिट सेक्स का होता है, जो आप समझ गए मेरी बात।
हाँ।
तो वो ना इनकी बड़ी केयर करेगा, इनको बनाएगा, निखारेगा, समझाएगा, सुझाएगा, ऐसे नहीं ऐसे करो, वैसे नहीं ऐसे करो, इनके जीवन को तारेगा।
ओके। हम्म।
और अगर वो स्पेशल फ्रेंड अच्छा नहीं है तो केतु अपने आप ठक करके निकाल देगा जिंदगी से। केतु देव में इतनी पावर है, वो आ, चौथे घर का केतु एक माँ का रोल निभाना शुरू कर देता है।
ओ ओके।
हम्म।
आप मेरी बात को समझ पा रहे हैं? चौथे घर के केतु ने क्या किया? माँ बन जाता है,
सही नहीं है तेरे लिए।
चीते जैसी माँ, मतलब आपको हर चीज से प्रोटेक्ट कर देगा।
हम्म।
अगर दोस्ती यारी गंदी मिली तो उन दोस्तों को टक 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 गायब।
मतलब आपके लिए आपके सारे नेगेटिव लोगों को हटा देगा।
और
मतलब वो ये नहीं, ये भी हो सकता है कि कहते हैं कि वो जो बॉयफ्रेंड बड़ा आपको पैम्पर कर रहा था, अगर वो आपके लिए खराब हुआ तो वो केतु हटाकर आपका लाइफ पार्टनर कोई और हो सकता है, ये भी हो सकता है।
हाँ, मतलब लाइफ पार्टनर ही बहुत जबरदस्त मिलेगा आपको।
हाँ, वो बहुत अच्छा मिल जाएगा।
वो जो फ्रेंड, वो लाइफ पार्टनर बने ना बने, वो स्पेशल फ्रेंड आपकी लाइफ बड़ी सुधारेगा, वो आपके लिए बहुत कुछ करेगा।
हाँ। हम्म। हम्म।
मतलब कहने का तात्पर्य है, अगर वो आपसे गलत चीज चाह रहा है, आपको मिसयूज करना चाह रहा है वो, वो स्पेशल फ्रेंड, तो केतु हटा देगा उसे।
हम्म।
मैंने कहा ना, केतु अनदिखा एक माँ है, एक चीते समान माँ है जो आपको प्रोटेक्ट करेगी हर चीज से। कितनी बढ़िया बात है।
और यही अगर केतु नेगेटिव हो जाएगा तो फिर वही तंत्र मंत्र जादू टोना घर की लग चौकी वो घर वाले ही करवा रहे होते हैं उसके ऊपर उनके, क्योंकि केतु जो है चौथे घर में उसका परिवार है,
घर वाले ही, हाँ।
हाँ।
तो नानको दादको में या फिर कोई उनके परिवार वाले लोग ही उनके ऊपर टूने totke करवा रहे होंगे।
हाँ।
और बताया दिवाली पर, होली पर ये सब चीजें कितनी चालू चलती हैं, अलर्ट रहे हैं ना।
अलर्ट रहे।
और पैसे का घमंड नहीं, ज्यादा पैसे का घमंड किया या अपनी प्रॉपर्टी दिखाई, आ, या मेरे पास ये है, फलान है, ढिमकान है, दोस्ती यारी को या दुनिया को, केतु उठा के पटक भी देते हैं एकदम से माँ की तरह। बच्चा जब बिगड़ता है पटक देते हैं ना। और केतु देव जो है ना, चुपचाप आपको देख रहे हैं वो।
हम्म।
चौथे केतु वालों को समझाऊंगा मैं, कहीं वो सोच रहे हैं हमें तो कोई देख ही नहीं रहा, मैं घमंड दिखा लूं, तो वो उठा के पटक देते हैं एकदम से, एक सम, एक सेकंड नहीं लगाते।
जी।
हाँ।
ये है फिर उसके बाद।